Barwani पार्टी के अंधे कत्ल के मामले में पुलिस का खुलासा। संपत्ति के लालच के चलते भतीजे ने की थी काका की हत्या, पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। एसपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर किया खुलासा। पाटी थाना क्षेत्र के ग्राम नलती में 4 दिसंबर को रात के अंधेरे में अधेड़ व्यक्ति के सिर पर धारदार हथियार से वार कर हत्या के मामले की गंभीरता को देखते हुए तत्काल टीम गठित की गई थी और मुखबिर तंत्र को सक्रिय किया गया। मुखबिर से मिली सूचना के बाद मामले में कड़ी से कड़ी जुड़ी और मामले का खुलासा हुआ। पता लगा कि मृतक दारसिया का कोई वारिसदार नहीं था। आरोपी मृतक का भतीजा रेम सिंह उर्फ रामा मृतक की जमीन हथियाना चाहता था और मृतक रहीम सिंह खेती मुनाफे पर भी आरोपी को नहीं देकर अन्य लोगों को देता था, इसलिए आरोपी रंजिश रखता था। इसी के चलते आरोपी ने घटना वाले दिन रात के अंधेरे में कुल्हाड़ी से सिर पर वार कर दारसिया की हत्या कर दी थी। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया है।
देखिए, इसमें चार तारीख को पाटी थाना क्षेत्र के ग्राम नलती में एक युवक का शव हमें बरामद हुआ था। प्रथम दृष्टया ही मामला हत्या का लग रहा था, जिसको देखते हुए हमने धारा 302 का प्रकरण थाना पाटी में पंजीबद्ध किया था और इसकी विवेचना शुरू की। जब हमने आसपास के सभी लोगों से, संदेहियों से पूछताछ की तो इसमें जो ये आरोपी है रेम सिंह, इस तक हम पहुँचे। ये इसका स्वयं का भतीजा है। क्योंकि जो मृतक था उसकी शादी नहीं हुई थी तो उसकी संपत्ति हथियाने के उद्देश्य से और साथ ही इनके घरेलू विवाद पहले भी होते रहते थे, तो उन सब बातों को लेके इसने इसकी हत्या की। इनको हमने गिरफ्तार किया है और जो घटना में प्रयुक्त हथियार थे वो भी जब्त हुए हैं।
बड़वानी खदान मोहल्ला बड़वानी में एक तूफान गाड़ी की चोरी करने वाला चार आरोपियों को गिरफ्तार कर चोरी गई तूफान गाड़ी को किया गया जब्त। 2 दिसंबर को फरियादी मोहम्मद कासिम पिता निजाम खां खदान मोहल्ला बड़वानी ने थाना बड़वानी में आकर रिपोर्ट दर्ज करवाई थी कि तूफान गाड़ी एम पी उनसत्तर बी जीरो चार सौ उनसाठ रात में पशुपतिनाथ मंदिर के पास खदान मोहल्ला बड़वानी से कोई अज्ञात बदमाश चुरा कर ले गया। मामले की गंभीरता को देखते हुए एक टीम गठित कर बड़वानी पुलिस टीम द्वारा मुखबिर तंत्र को सक्रिय कर आरोपियों की पतारसी करते हुए उज्जैन से संदेही वसीम पठान व दूसरा आरोपी आमिर अली निवासी सदर बाजार मेन रोड इंदौर को हिरासत में लेकर वैज्ञानिक तकनीकी एवं मनोवैज्ञानिक तरीके से पूछताछ करते हुए तूफान वाहन को चोरी करना कबूल किया। आरोपियों से पूछताछ में बताया कि उन दोनों का अक्सर काम से बड़वानी आना जाना लगा रहता है। इसी दौरान दोनों आरोपियों ने खदान मोहल्ला बड़वानी से तूफान वाहन अपने साथी दिनेश पिता बालचंद यादव उम्र सैंतीस वर्ष निवासी उज्जैन एवं प्रमोद पिता मनोहर शर्मा उम्र अड़तीस वर्ष निवासी आनंद नगर बड़वानी के साथ चुरा कर ले जाना बताया। कोतवाली बड़वानी पुलिस द्वारा दोनों आरोपियों से चोरी गई मशरूका तूफान गाड़ी जब्त कर फिलहाल आरोपियों से पूछताछ की जा रही है।
इसमें थाना कोतवाली क्षेत्र में दो तारीख को एक पिकअप वाहन चोरी हुआ था।
जिस पर से हमारे थाना कोतवाली में 379 आईपीसी की एफआईआर हमने दर्ज की थी और उसकी विवेचना शुरू की थी। हमारी साइबर की टीम और सभी तकनीकी साक्ष्यों के आधार पर हम इसमें चार आरोपियों तक पहुंचे और इनसे हमने जो हमारा पिकअप वाहन था कीमती लगभग साढ़े छः लाख रुपए वो बरामद किया है। चारों आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। ये सभी आरोपी बड़वानी जिले से बाहर के हैं। इनका हम संबंधित जिलों से भी आपराधिक रिकॉर्ड निकाल रहे हैं और प्रकरण की विवेचना भी इसमें आगे जारी है।